आपका स्वागत है Target Sarkari Naukri channel पर, मैं हर्षाद अली। आज की हमारी इस करंट अफेयर्स की क्लास में हम जनवरी 2022 के इम्पोर्टेंट राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो घटनाक्रम हुए हैं उनको यहाँ पर कवर करेंगे। तो करंट अफेयर्स की ये सीरीज़ आपकी एक हमने पहले शुरू की थी जो आपकी कैटेगरी वाइज चल रही थी, उसको भी ऐसे ही चलते रहने देंगे हम, और मंथली वाइज भी करंट अफेयर्स की कुछ कुछ सीरीज़ में वीडियोज़ हम आपको ऐड करते रहेंगे। तो करंट अफेयर्स की ये सीरीज़ आपकी जो एल टी ग्रेड की परीक्षा आएगी, आपकी SuperTET की परीक्षा है, यूपीपीएससी की परीक्षा, लेखपाल की परीक्षा, इन सभी में बहुत हेल्प करेगी। और SuperTET की परीक्षा की तैयारी हम शुरू कर चुके हैं, तो ये SuperTET का हिस्सा भी है। आइए शुरुआत करते हैं, पहला प्रश्न देखते हैं। वीडियो को आपसे रिक्वेस्ट है, जितने भी वीडियोज़ आएंगे आपको लाइक एंड शेयर इतना ज़रूर करना है सभी वीडियोज़ पर। आज का पहला प्रश्न देखेंगे, जनवरी 2022 को केंद्र सरकार ने किसको इसरो का नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? इसरो भारत की सर्वोच्च अंतरिक्ष एजेंसी है, जिसका फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम इसरो बोलते हैं। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर बेंगलुरु में है, यानी कर्नाटक में है, जिसके फाउंडर थे विक्रम साराभाई। इसकी स्थापना की गई थी 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को। ये प्रश्न आपसे परीक्षा में पूछा हुआ है स्टैटिक प्रश्नों में, ठीक है। तो अभी इसी महीने जनवरी में जो डॉक्टर एस सोमनाथ हैं, इनको इसरो का नया अध्यक्ष, इसरो का नया चेयरमैन बनाया गया है, डॉक्टर एस सोमनाथ। और इन्होंने किसकी जगह ली है? ये डॉक्टर के सिवान के स्थान पर इनको नया अध्यक्ष बनाया गया है इसरो का। पहले प्रश्न का आंसर सी। प्रश्न अगला उतना ही महत्वपूर्ण है। जनवरी 2022 को उच्चतम न्यायालय ने किसकी अध्यक्षता में प्रधानमंत्री की चूक में एक जांच समिति का गठन किया है? तो इस पांच सदस्यीय समिति जो गठित की गई है, इसकी अध्यक्षता किसके द्वारा की गई है? आप जान रहे हैं ये बड़ी चूक क्यों हुई थी प्रधानमंत्री की सुरक्षा में। 5 जनवरी का दिन था, फिरोजपुर पंजाब में जो है प्रदर्शनकारियों के द्वारा जो प्रधानमंत्री जिस रूट से जा रहे थे उस रूट को रोका गया था। तो फ्लाईओवर पर ही जो है प्रधानमंत्री की जो गाड़ी है, जो काफिला है, उसको रोक दिया गया था वहीं पर, जिसकी वजह से वहां से ही वापस लौटना पड़ा था प्रधानमंत्री को। फ्यूचर में ऐसी घटना ना हो और इस तरह की घटना जब हो तो और कोई हादसा वगैरह इनसे संबंधित ना हो, उसकी जांच के लिए कमेटी का गठन किया गया है कि इस तरह की चूक क्यों हुई। तो इसमें जो अध्यक्ष हैं वो कौन है? Indu Malhotra. Option D answer होगा इसका। प्रश्न अगला देखें, जनवरी 2022 में पहली बार किसी मनुष्य में जो है सुअर के हृदय का प्रत्यारोपण किया गया है, कहाँ पर किया गया है? तो ये अमेरिका में किया गया है और ये सक्सेसफुल भी हुआ है। इससे पहले किए गए प्रयासों में ऐसा जब किया गया तो उस सारे प्रयास जो है सफल नहीं हो पाए थे। तो जिस व्यक्ति पर, पर ये जो है ट्रांसप्लांट किया गया था वो सत्तावन वर्ष के थे, डेविड बेनेट।
और जब ये ऑपरेशन किया गया, ये प्रयोग किया गया, तो उसके वो तीन दिन बाद भी वो स्वस्थ थे। तो अभी इस पर जो है रिसर्च और भी चल रही कि अगर ये पूरी तरह से आगे और इस पर जो है ऑब्जर्वेशन करेंगे, अगर ये ठीक रहा तो फ्यूचर में जो है इस तरह के आनुवांशिक रूप से तैयार किए गए जो, जो पिग के जो हार्ट हैं उसका ट्रांसप्लांट ट्रांसप्लांटेशन मनुष्य में किया जा सकेगा आगे भी। प्रश्न अगला देखें, सात से प्रश्न अगला है सात से नौ जनवरी 2022 के मध्य नौवां नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2022 कहाँ संपन्न किया गया? अगर हम बात करें नौवें नॉर्थ ईस्ट फेस्टिवल 2022 की, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसका थीम आपसे पूछ सकता है कनेक्टिंग पीपल सेलिब्रेटिंग लाइफ, इसका थीम था 2022 का और इसको असम के गुवाहाटी में इसका आयोजन किया गया था। पहले इस महोत्सव का जो आयोजन था वो नई दिल्ली में होना जो है प्रपोज था, लेकिन इसको गुवाहाटी में किया गया। प्रश्न अगला देखिए, जनवरी 2022 को कौन पेट्रोलियम निर्यातक देशों का संगठन है एक ओपेक, इसके नए महासचिव कौन नियुक्त हुए हैं? Organisation of petroleum exporting country, जिसका फुल फॉर्म है ओपेक का, और इसका हेडक्वार्टर वियना में है। वियना कहाँ पर है? ऑस्ट्रिया में है। और इसके जो कुल सदस्यों की अगर हम बात करें, टोटल नंबर ऑफ मेंबर या मेंबरशिप कितने देशों की है? तेरह देश हैं क्या हैं जो पेट्रोलियम निर्यातक देश हैं। इनका एक संगठन है जिसको ओपेक कहा जाता है, जिसमें इंपॉर्टेंट जो तेल निर्यातक या पेट्रोलियम निर्यातक जो देश हैं, अल्जीरिया है, अंगोला है, कॉन्गो है, इसमें गैबन है, और Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, साथ में सऊदी अरेबिया और यूएई, वेनेजुएला भी हैं। तो याद रखिएगा, स्टैटिक प्रश्नों में आपसे पूछ सकता है, तेरह देशों का ये तेरह पेट्रोलियम उत्पादक देशों का एक संगठन है ये, हेडक्वार्टर ऑस्ट्रेलिया वियना में है, और इसके जो अभी महासचिव नियुक्त हुए हैं वो हैं हैतम अल घैस, ऑप्शन ए। प्रश्न अगला उतना ही इंपॉर्टेंट है, जनवरी 2022 में कौन पाकिस्तान का जो सुप्रीम कोर्ट है उसमें पहली महिला जज बनी है? इनका नाम ही आपको याद रख लेना काफ़ी होगा, इस प्रश्न में इतनी जानकारी काफ़ी है। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला जज कौन बनी है? आयशा मलिक बनी है। इससे पहले वो जो लाहौर हाई कोर्ट है उसकी न्यायाधीश थी। इसको मार्क कर लो, उत्तर प्रदेश का ये करंट अफेयर्स में भी शामिल किया जाएगा ये प्रश्न, ठीक है। ये खत्म होते साल का है, लेकिन अभी वर्तमान में कौन है? उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव कौन नियुक्त किए गए हैं? तो उत्तर प्रदेश के नए मुख्य सचिव जो हैं दुर्गा शंकर मिश्रा को नियुक्त किया गया है। प्रश्न अगला भी इंपॉर्टेंट है, गोवा मुक्ति दिवस कब मनाया जाता है? याद रखिएगा 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस मनाया जाता है, और अभी 2021 वाला ही पड़ा है, लेटेस्ट वाला, ठीक है। 2021 में जो मनाया गया था वो साठवां मनाया गया था, ठीक है। साठवां गोवा मुक्ति दिवस मनाया गया था 19 दिसंबर को। एक ऑपरेशन किया गया था 19 दिसंबर 1961 को। 19 दिसंबर 1961 को एक ऑपरेशन किया गया था, ऑपरेशन विजय। इसके तहत जो है गोवा को पुर्तगाली शासन से खाली करवाया गया था, ठीक है, आज़ादी के बाद भी।
इसका आंसर होगा ऑप्शन। तो कुछ प्रश्न जो हमारे कल डिस्कस हम कर रहे थे और वो कल प्रश्नों में आपको आवाज़ नहीं आ रही थी कल के वीडियो में, तो यहाँ से कंटिन्यू करते हैं। जनवरी 2022 को कौन अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के नए अध्यक्ष, नए आर्थिक परामर्शदाता या मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त हुए हैं? आईएमएफ के बारे में हमने आपको बताया था, इसका हेडक्वार्टर पर प्रश्न पूछ सकता है, वाशिंगटन डीसी में है यानी अमेरिका में। इसकी स्थापना वर्ष 1944 में की गई थी और इसकी जो मुख्य अर्थशास्त्री परामर्शदाता अभी कौन नियुक्त किए गए हैं, ये हैं पियरे ओलिवियर को किया गया है नियुक्त। इसके अलावा अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन पर भी मेरी क्लासेस चलती हैं, जिनका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। यहाँ पर मेरी पीसीएस की क्लासेस हैं जिनको आप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। और पीसीएस की परीक्षा की तैयारी अपने आप में एक लंबी तैयारी होती है, तो कम से कम 12 महीने आपको इस कोर्स को कंप्लीट करने में लगते हैं। तो प्री मेंस और ऑप्शनल की तैयारी आप अनअकैडमी लर्निंग एप्लीकेशन पर कर सकते हैं मेरे साथ और बाकी टॉप एडुकेटर्स के साथ में। तो रिपब्लिक डे स्पेशल एक ऑफर आपके लिए है, अगर आप 12 महीने का या उससे अधिक 24 महीने का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको 6 महीने एक्स्ट्रा तैयारी के मिलते हैं। और कौन-कौन से कोर्स इसमें आपको मिलेंगे, तो ये जो ऑफर है आपका ये 25 जनवरी से 27 यानी ये कल और परसों और रहेगा, इसको अवेल कर सकते हैं। इसमें आप सब्सक्रिप्शन पाने के लिए मेरा रेफरल कोड है आई अली टेन। इस, इस रेफरल कोड को यूज़ करेंगे तो आपको 10% का एडिशनल डिस्काउंट भी मिलेगा और ये 6 महीने का सब्सक्रिप्शन भी ऐड होगा आपके लिए। तो अनअकैडमी पर हम आपको बता देते हैं कि एक जीएस की जीएस पेपर 1 की टेस्ट सीरीज़ चल रही है। ये फ्री टेस्ट सीरीज़ है। इस टेस्ट सीरीज़ को हर संडे को कंडक्ट कराया जाता है सुबह 10 बजे। इस टेस्ट सीरीज़ में आप रैंक 1 अगर लेकर के आते हैं तो 100% स्कॉलरशिप आपको मिलती है, एक साल का सब्सक्रिप्शन फ्री। आइए बताऊंगा आपको कौन-कौन से एग्जामिनेशन फ्री आप तैयारी कर पाएंगे यहाँ से अनअकैडमी से। इस टेस्ट सीरीज़ में एक रैंक लाने के बाद या 2 से 3 रैंक आपके लिए आती है। तो इसके अलावा ऑलरेडी एक बैच चल रहा है 4 जनवरी से यूपी कांस्टेबल का, जिसमें मैं आपको जी एस पढ़ा रहा हूँ, जी के पढ़ा रहा हूँ, और एक लेखपाल का बैच है 7 जनवरी से। अगर आप इन एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करें तो आप इसमें भी एडमिशन ले सकते हैं। तो जीएस की जो टेस्ट सीरीज़ की हम बात कर रहे थे उसमें रैंक 1 या 2 3 लेकर के आते हैं तो आपको upper PCS, lower RO, UPSI, PET, लेखपाल, बीओ, ऑप्शनल कोर्सेज, ये सारे कोर्स आपको फ्री में पढ़ने को मिलेंगे। या आप डायरेक्टली प्लस में जाना चाहते हैं तो वो उसके लिए आपको अलग सब्सक्रिप्शन है अनअकैडमी पर, जिसमें आपका 24 मंथ का है, 12 मंथ का है, 6 मंथ का है, 3 मंथ का है, 1 मंथ का है। तो UP PSC, UP triple S C के जितने भी एग्जाम्स हैं वो सब आप एक सिंगल सब्सक्रिप्शन में तैयारी उसकी कर सकते हो बहुत आराम से। 12 महीने का सब्सक्रिप्शन अगर आप अभी आप लेते हैं तो आपको उसमें 6 महीने एक्स्ट्रा मिलेंगे, 18 महीने आप फ्री पढ़ पाएंगे उसमें 6 महीने का लेने के बाद। और इसमें आप मेरा रेफरल कोड यूज़ करेंगे आई अली टेन तो आपको 10% का डिस्काउंट मिल करके कितना पड़ेगा ये इतने का। तो आप जो है इस नंबर पर ज़्यादा जानकारी ले सकते हैं इन किसी भी कोर्सेज़ की nine seven one seven double eight seven double eight one पर। प्रश्न अगला देखेंगे, जनवरी 2022 को केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार ने वर्चुअल माध्यम से स्वच्छ विद्यालय पुरस्कार की घोषणा की या शुरुआत की, ठीक है, इसकी शुरुआत की। तो पहली बार ये पुरस्कार किस वर्ष दिए गए थे? ये पुरस्कार अगर हम बात करें तो पहली बार इन पुरस्कारों को दिया गया था वर्ष 2016-17 में। प्रश्न नंबर अगला देखिए, इंपॉर्टेंट है, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण के दूसरे चरण के कार्यक्रम को जो है 31 दिसंबर 2021।
तक खुले में शौच मुक्त यानी ओडीएफ प्लस गाँवों की सूची में कौन से राज्य को पहला स्थान मिला है? तो इसमें तेलंगाना है। तेलंगाना को जो है ओडीएफ में खुले से शौच मुक्त में जो गाँवों की सूची में सबसे पहले स्थान पर रखा गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न आ सकता है। प्रश्न अगला देखेंगे, जनवरी 2022 को 25वां राष्ट्रीय युवा महोत्सव 2022 वर्चुअली कहाँ से आयोजित किया गया था? इस प्रश्न का आंसर होगा पौंडीचेरी। पौंडीचेरी के अलावा इसमें इस सवाल में इसकी थीम भी पूछी जा सकती है। तो सक्षम युवा सशक्त भारत इसकी थीम थी 25वें राष्ट्रीय युवा महोत्सव की। प्रश्न अगला देखिए, भारत किस देश को पीछे छोड़ करके 2030 तक एशिया की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था हो जाएगा? तो भारत जापान को पीछे करके जो है सेकंड नंबर की एशिया की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनने जा रहा है 2030 में, ऐसा एक अनुमान है। प्रश्न अगला बेहद इंपॉर्टेंट है, जनवरी 2022 को जनवरी 2022 को उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स में इसको ऐड कर लीजिए। उत्तर प्रदेश सरकार ने मैनपुरी में स्थित जो सैनिक स्कूल है इसका नाम परिवर्तित करके किसके नाम पर रखने का ऐलान किया है या अनाउंसमेंट किया है? तो इसका आंसर होगा जनरल विपिन रावत। ठीक है, इसका आंसर होगा जनरल विपिन रावत। प्रश्न अगला भी बेहद इंपॉर्टेंट है, लोसांग नामसुंग महोत्सव जो है इसके संबंध में कुछ कथन दिए गए हैं कि ये सिक्किम राज्य का प्रमुख त्यौहार है, ये बात सही है। लोसांग महोत्सव या नामसुंग महोत्सव जो है ये सिक्किम राज्य का है और ये पाँच से सात दिनों तक चलता है और ये त्यौहार भूटिया जनजाति के द्वारा सोनम लोसांग के रूप में इसको मनाया जाता है। तीनों स्टेटमेंट इसके सही होते हैं। प्रश्न अगला देखेंगे, जनवरी 2022 को केंद्र सरकार ने किसको सार्वजनिक क्षेत्र की ऑयल एंड नेचुरल कंपनी जिसका नाम है ONGC, इसके अंतरिम अध्यक्ष और प्रबंधक निदेशक किसको नियुक्त किया है? तो ये हैं कौन? अलका मित्तल। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। प्रश्न अगला देखिए, जनवरी 2022 में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के द्वारा परमाणु युद्ध रोकने का संकल्प लिया गया। दिए गए विकल्प दिए गए विकल्पों विकल्पों में से कौन सा एक सदस्य देश जो है संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों में शामिल नहीं है? तो अगर हम बात करें ये होगा जापान, क्योंकि अगर इसमें देखें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो इसके पांच ऑर्गन्स में से एक है, संयुक्त संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल या यूएनएससी बोलते हैं। तो इसमें अगर हम देखें कुल मिलाकर के पंद्रह सदस्य होते हैं, पंद्रह सदस्य देश होते हैं, जिसमें पांच होते हैं परमानेंट, तो जिनको बोलते हैं हम पी फाइव या परमानेंट फाइव। इसके अलावा हम बोलते हैं दस होते हैं नॉन परमानेंट मेंबर। तो जो पांच परमानेंट है जिनको हम पी फाइव बोलते हैं वो ये रहे, ठीक है। इसमें चीन है, ब्रिटेन है, यूएसए है, रशिया है, फ्रांस है, जापान नहीं है ऑप्शन में, तो इसका आंसर बी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। प्रश्न अगला देखेंगे, जनवरी 2022 में उड़ीसा के किस जिले को बाल विवाह जिला मुक्त जो है बाल विवाह मुक्त जिला घोषित किया गया है? ये है गंजम जिला उड़ीसा का। प्रश्न अगला भी बेहद इंपॉर्टेंट है, जनवरी 2022 को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने किस विश्वविद्यालय में Kalpana Chawla centre for research in space science and technology का उद्घाटन किया? तो ये है चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी, ठीक है, ऑप्शन बी। ये उत्तर प्रदेश के करंट अफेयर्स में इसको शामिल कर लीजिए। जनवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा उत्तर प्रदेश में कहां पर मेजर ध्यानचंद खेल खेल विश्वविद्यालय की आधारशिला रखी गई?
तो इसका आंसर होगा मेरठ में। मेरठ को आप जानते हैं स्पोर्ट्स सिटी भी है ये भारत का, यानी यहाँ पर स्पोर्ट्स के सामान बहुत ज़्यादा मिलते हैं। प्रश्न अगला देखिए, हाल ही में कब चौंसठवां डीआरडीओ दिवस मनाया गया? तो चौंसठवां डीआरडीओ दिवस मनाया गया था एक जनवरी 2022 को। प्रश्न अगला देखें, जनवरी 2022 में पाँच गैर स्थायी सदस्यों ने यूएनएनएससी यूएनएससी यानी संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में औपचारिक रूप से कार्यभार संभाला है। इनमें से कौन से देश शामिल नहीं है? इसमें से अगर हम बात करें तो इसमें भारत शामिल नहीं है। जो नए पाँच ऐड हुए हैं इनमें भारत शामिल नहीं है, लेकिन भारत ऑलरेडी इन पाँच जो दस अस्थायी सदस्यों की हमने बात की थी उनमें से ऑलरेडी है। ठीक है, तो यहाँ देख सकते हैं परिषद में पाँच गैर स्थायी स्थायी सदस्यों के अलावा इसमें जो है वो भारत, आयरलैंड, केनिया, मैक्सिको और नॉर्वे हैं। ये ऑलरेडी आउट ऑफ टेन, लेकिन जो पाँच नए आए हैं वो अल्बानिया, ब्राज़ील, गैबन, घाना, संयुक्त अरब अमीरात है। प्रश्न अगला देखेंगे, दिसंबर 2021 को संपन्न हुए प्रीमियर लीग कौन सी? श्रीलंका की है ये। लंका प्रीमियर लीग जैसे आईपीएल होता है, इंडियन प्रीमियर लीग ऐसे ही श्रीलंका में है। इसका खिताब किसके द्वारा जीता गया है? इसका आंसर करेंगे हम, चलिए इसका आंसर होगा जाफना किंग्स के द्वारा इसको जीता गया है। प्रश्न अगला देखिए, लखवार बहुउद्देशीय परियोजना के माध्यम से किस राज्य को पेयजल की आपूर्ति नहीं की जाएगी? लखवार बहुउद्देशीय परियोजना मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट जो है इसमें जो शामिल नहीं है वो मध्य प्रदेश नहीं है। इस परियोजना के इंपॉर्टेंट फैक्ट्स आपको ये रहे। उत्तराखंड के इसमें देखिए उत्तराखंड के देहरादून जनपद में स्थित लखवार बहुउद्देशीय परियोजना की आधारशिला रखी। ये पूछ सकता है कहाँ पर है? देहरादून में है। ठीक है, और इसके तहत यहाँ पर आप देखेंगे छह राज्यों को जो है इसमें उत्तराखंड है, हिमाचल है, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, हरियाणा, दिल्ली जैसे राज्यों में पेयजल की और बिजली की आपूर्ति की जाएगी इस मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट के थ्रू। प्रश्न नंबर अगला भी बेहद इंपॉर्टेंट है। दिसंबर 2021 को साहित्य अकेडमी ने बाईस भारतीय भाषाओं में वार्षिक साहित्य पुरस्कार 2021 की घोषणा की। इनमें से किसे हिंदी भाषा के बाल साहित्य के पुरस्कार से सम्मानित किया गया या किया जाएगा? तो ये हैं देवेंद्र मेवाड़ी। प्रश्न अगला देखिए, दिसंबर 2021 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जिसको United Nation Environment Programme UNEP बोलते हैं, इसके द्वारा 2021 के लिए Champions of the Earth Award 2021 के विजेताओं की घोषणा की गई। इनमें किस देश की महिला प्रधानमंत्री जो मिया मोटली हैं इनको ये अवार्ड प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो ये हैं बारबाडोस की। प्रश्न अगला, 2022 को केंद्र सरकार ने किसे vice chief of the army staff नियुक्त किया है? तो ये है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे को किया है। ऑप्शन सी सही आंसर है। प्रश्न अगला और अंतिम प्रश्न देखेंगे। जनवरी 2022 को लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने पुनर्विकसित किए गए सोगरिया रेलवे स्टेशन का लोकार्पण किया। ये स्टेशन किस रेलवे जोन में एक महत्वपूर्ण स्टेशन है? तो इसको याद रखिएगा, ये पश्चिम मध्य रेलवे के अंतर्गत आता है। कौन से राज्य में है? राजस्थान में है। प्रश्न अगला देखें, किस शहर में विश्व का सबसे बड़ा मेट्रो नेटवर्क बनाया गया है या मेट्रो सबसे ज़्यादा मेट्रो रेलवे जो है वो कहाँ तक, कहाँ कहाँ विस्तृत है? तो इसके लिए आंसर होगा, देखो सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें कि किसमें है तो ये शंघाई में है, चीन के शंघाई में है सबसे विस्तृत सबसे बड़ा रेल जो मेट्रो रेल नेटवर्क है शंघाई में। उसके बाद नंबर आता है बीजिंग पे और हमारे देश का थर्ड नंबर पे आता है वर्ल्ड वाइड में।
यानी दिल्ली का तीसरे नंबर पर है। तो चलिए आज के इस आज के इस प्रैक्टिस सेट में हम इतने ही प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। कैसा लगा ये प्रश्नों के स्तर ठीक है आपके लिए? तो हमने यूपी के करंट अफेयर्स को भी ध्यान में रखते हुए किया है आपके लिए, ठीक है। पसंद आया तो लाइक एंड शेयर आप ज़रूर कीजिएगा। हर वीडियो पे आपको लाइक एंड शेयर करना है, क्योंकि हमने कहा है आपसे जितनी भी क्लासेस आएंगी आपकी वो सब बेहतरीन होंगी एकदम, आपको तैयारी कहीं और से करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। Thank you so much.